हेलो इन्वेस्टर्स, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को L&T और टाटा टेक्नोलॉजीज के साथ में टोटल में छह ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जो कि 8 अप्रैल यानी कि एट्थ ऑफ अप्रैल के दिन यहां पे stock bonus एंड डिविडेंड देने जा रहे हैं। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले शेयर की। तो कंपनी का नाम है Indian Metals and Ferro Alloys Limited and इस कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है IMFA। आज के ट्रेडिंग सेशन के अंदर में कंपनी का जो शेयर है वो अपने प्रीवियस क्लोज के ऊपर ओपन हुआ था, यानी कि एक गैप अप, एक पॉजिटिव ओपनिंग हमें शेयर के अंदर में देखने को मिली और 748 रुपीस तक ऊपर की तरफ हमें रैली भी देखने को मिली मॉर्निंग में, बट उसके बाद में एक सडन करेक्शन आया एंड शेयर जो है अपने प्रीवियस क्लोजिंग के लेवल्स के आसपास में ही घूम रहा था। और यहाँ पे क्लोजिंग भी आज हमें आप कह सकते हैं फ्लैट ही देखने को मिली है। 733 रुपीस के ऊपर में ये कंपनी का शेयर प्राइस आज क्लोज हुआ है। कल के दिन इस कंपनी के शेयर ने अपने इन्वेस्टर्स को लगभग बारह साढ़े बारह परसेंट तक के रिटर्न्स दिए थे, तो आज अगर ये फ्लैट क्लोज हो भी गया तो ज्यादा कुछ यहाँ पे चिंता करने की बात नहीं है। कंपनी की अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करी जाए तो कंपनी ने यहाँ पे स्पेशल डिविडेंड अनाउंस किया है फिफ्टीन रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में पंद्रह रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। अभी स्पेशल डिविडेंड इसी वजह से बिकॉज हर एक कंपनी का यहाँ पे ऑलमोस्ट डिसाइडेड रहता है कि कितनी बार इंटरम डिविडेंड देना है और कितनी बार यहाँ पे फाइनल डिविडेंड कब कब दिया जाएगा। एंड इस कंपनी का इंटरम डिविडेंड और जो फाइनल डिविडेंड हिस्ट्री के हिसाब से आता है वो तो आएगा ही आएगा, साथ में कंपनी ने एडिशनली अपने इन्वेस्टर्स को एक स्पेशल डिविडेंड दिया है वो भी पूरे पंद्रह रुपए का। और इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो एट्थ ऑफ अप्रैल यानी कि आठवीं अप्रैल की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है प्रीमा प्लास्टिक्स लिमिटेड। इस कंपनी का जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का कोड है वो है 530589। इस कंपनी का जो शेयर है वो आज के दिन में लगभग 2% तक की तेजी के अंदर में था एंड पूरा दिन 2% तक की तेजी में ही आसपास में घूम रहा था। क्लोजिंग प्राइस जो बना शेयर का 198.95 रुपीस का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करी जाए तो कंपनी ने अपनी फेस वैल्यू का 20% का डिविडेंड अनाउंस किया है जो कि टू रुपीस पर शेयर के हिसाब से बन जाता है। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में दो रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। इसको देने की भी ex date record date same day की रहने वाली है, यानी कि एट्थ ऑफ अप्रैल की। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है प्रोमैक्स पावर लिमिटेड। इस कंपनी का जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का कोड है वो है 543375। ये कंपनी का जो शेयर है ओपन तो यहाँ पे अपने प्रीवियस क्लोजिंग के पास में हुआ था, यानी कि फ्लैट ओपन हुआ था एंड उसके बाद में हमें इस कंपनी के शेयर के अंदर में अपर सर्किट लगता हुआ देखने को मिला। हालांकि पास्ट कुछ दिनों से ये शेयर जो है लोअर सर्किट पे काम कर रहा था। आज काफी दिनों के बाद में हमें इस कंपनी के शेयर के अंदर में एक अपर सर्किट लग, लगता हुआ देखने को मिला है पूरे पांच परसेंट का, और जो शेयर का क्लोजिंग प्राइस रहा है वो वन हंड्रेड एंड थर्टी सिक्स रुपीज का है। अगर हम कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे stock bonus अनाउंस करके रखा है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ बोनस मिलेगा। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो दो शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। इन शॉर्ट अगर आपके पास में इस कंपनी के जितने भी शेयर्स हैं उतने ही शेयर्स का आपको बोनस मिल जाएगा, आपके सभी के सभी शेयर्स यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड इस बोनस को भी देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो सेम डे की रहने वाली है, यानी कि एट्थ ऑफ April की। इस वीडियो के अंदर जितने भी शेयर्स को मैं कवर कर रहा हूं सबकी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट आठ April की है। तो इनमें से आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहां पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको स्टॉक को आठ April से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। अगले शेयर की तरफ बढ़े तो कंपनी का नाम है सन टीवी नेटवर्क लिमिटेड और कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है एस यू एन टी वी। इस कंपनी का जो शेयर प्राइस है आज के ट्रेडिंग सेशन के अंदर में सिक्स हंड्रेड एंड एटीन रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ है। ओपनिंग हमें शेयर के अंदर में काफी पॉजिटिव देखने को मिली थी एंड एक काफी अच्छे खासे गैप अप के साथ में शेयर ओपन हुआ था, बट ओपनिंग के बाद से ही लगातार इसके अंदर में गिरावट आई। बारह साढ़े बारह बजे के आसपास में हमें थोड़ी बहुत रिकवरी देखने को मिली और क्लोजिंग तक आते आते पॉइंट फोर परसेंट तक का करेक्शन इसके साथ में क्लोज हुआ। अगर कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करी जाए तो कंपनी ने यहाँ पे इंटरम डिविडेंड अनाउंस कर दिया है सिक्सटी परसेंट का अपनी फेस वैल्यू का, जो कि थ्री रुपीस का डिविडेंड बन जाता है। आपको आपके हर एक शेयर के ऊपर में तीन रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा और इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की रहने वाली है, यानी कि एट्थ ऑफ April की। इनमें से जिस भी शेयर को आपको परचेस करना हुआ आठवीं April से पहले परचेस कर लीजिएगा ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल जाए। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है L and T finance. L and T finance holdings का जो शेयर प्राइस है वन हंड्रेड एंड सेवेंटी टू रुपीस के ऊपर में चल रहा है and L and T finance holdings की तरफ से एक काफी बड़ी और एक काफी पॉजिटिव अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे जी बिजनेस करके एक काफी जाना माना बिजनेस एनालिस्ट है and I am damn sure आप लोगों ने जी बिजनेस का नाम तो डेफिनेटली सुना होगा। अब जी बिजनेस ने जो है L&T फाइनेंस के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो वन हंड्रेड एंड एट्टी रुपीस का दिया है। तो लगभग एक सौ बहत्तर रुपए से लेकर के एक सौ रुपए तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे जी बिजनेस एक्सपेक्ट करके चल रहा है L&T फाइनेंस होल्डिंग्स के शेयर के अंदर में। और साथ ही साथ में जी बिजनेस ने जो है यहाँ पे स्टॉप लॉस भी रिकमेंड किया है जो कि 165 रुपीस का रहेगा। तो एक सौ पैंसठ रुपए का स्टॉप लॉस देते हुए एक फुल फ्लेज्ड ब्रोकरेज कॉल जो है यहाँ पे जी बिजनेस ने प्रोवाइड किया है L&T फाइनेंस होल्डिंग्स के शेयर के अंदर में। और साथ ही साथ में अगर आप देखते हैं ये जो 180 रुपीस का टारगेट है काफी छोटा टारगेट है एंड सेम ये काफी छोटे टाइम फ्रेम के लिए आपके पास में रहने वाला है। हो सकता है कल के दिन फ्राइडे के दिन अचीव होता हुआ देखने को मिल जाए, बट क्योंकि फ्राइडेज को यूजुअली मार्केट साइडवेज रहते हैं तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं ज्यादा से ज्यादा मंडे या फिर ट्यूसडे के दिन यानी कि नेक्स्ट वीक अपकमिंग डेज के अंदर में ये टारगेट आपको अचीव होता हुआ देखने को मिल जाए। तो अगर आप लोग चाहें तो L&T फाइनेंस होल्डिंग्स के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Tata technologies limited. Tata technologies का जो शेयर प्राइस है 1135 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड टाटा टेक्नोलॉजीज की तरफ से एक काफी बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे द हिंदू बिजनेस लाइंस करके एक काफी जाना माना बिजनेस एनालिस्ट है and the Hindu business lines की जो टीम है इसके अंदर काफी जाने माने टेक्निकल एनालिस्ट और काफी जाने माने रिसर्च एनालिस्ट जुड़े हुए हैं। अब इन्होंने मिलकर के जो है टाटा टेक्नोलॉजीज के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो 1370 रुपीस का दिया है। तो लगभग एक हजार एक सौ पैंतीस रुपए से लेकर के एक हजार तीन सौ सत्तर रुपए तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे the Hindu business lines expect करके चल रहा है टाटा टेक्नोलॉजीज के शेयर के अंदर में। अब देखा जाए तो टाटा टेक्नोलॉजीज फंडामेंटली फाइनेंशियली काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग कंपनी है, रिसेंटली मार्केट पे लिस्ट हुई है, साथ ही साथ में टाटा ग्रुप की one of the most backuping companies में से एक है। मतलब टाटा ग्रुप की जो बड़ी-बड़ी कंपनीज है उनको भी कहीं ना कहीं टाटा टेक्नोलॉजीज एक बैकअप प्रोवाइड करता है, चाहे वो किसी रिलेटेड सर्विसेज हो या फिर कुछ और अदर वर्क पर्पस हो उसके लिए। तो कहीं ना कहीं देखा जाए आने वाले टाइम में टाटा टेक्नोलॉजीज का फ्यूचर डेफिनेटली हमें काफी ब्राइट देखने को मिलता है। फिलहाल ये जो तेरह सौ सत्तर रुपए का टारगेट दिया गया है ये तो आपका शॉर्ट टर्म से लेके या ज्यादा से ज्यादा मिड टर्म तक का टारगेट रहेगा। अगर आप लोग चाहें तो टाटा टेक्नोलॉजीज के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं। वैसे तो टाटा टेक्नोलॉजीज का शेयर और ये कंपनी एक ऐसी कंपनी है जिसको लॉन्ग टर्म के लिए अगर होल्ड किया जाए तो बात ही अलग होगी, रिटर्न्स ही काफी ज्यादा मैसिव आपको लॉन्ग टर्म में मिल जाएंगे। बाकी टोटली आपके ऊपर में है, आपको ये शॉर्ट टर्म से लेके मिड टर्म का टारगेट रखना है या फिर लॉन्ग टर्म के लिए टाटा टेक्नोलॉजीज के शेयर को होल्ड करना है। बाकी टाटा टेक्नोलॉजीज और साथ ही साथ में L&T फाइनेंस के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। एंड इन दोनों के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए तो आपको उस स्टॉक को आठवीं अप्रैल से पहले पहले परचेस कर लेना होगा।
बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही छह स्टॉक्स थे जो कि आठवीं अप्रैल के दिन बोनस एंड डिविडेंड देने वाले हैं। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा। प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Fino media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.